नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के exampathfinder में। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए अपडेट्स लेकर आई हूँ जो कि आरपीएससी यानी कि राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा घोषित की गई है। मैं आपको बता दूं, ये जो प्रोसेस ऑफ रिक्रूटमेंट है वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के बेसिस पे होगी। साथ ही जिस पोस्ट की घोषणा हुई है वो है senior physical education teacher. इसी के साथ अगर आपको इस पोस्ट में इंटरेस्ट है तो आप डायरेक्टली हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exampathfinder dot com पर आकर जब आप इस अटैचमेंट सेक्शन में आओगे, आप देख सकते हो यहाँ पे एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ अटैच्ड है। इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ इस डाउनलोड बटन को प्रेस करके डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो और साथ ही आप यहाँ से इनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देख सकते हो। आपको मैं बता दूं, यहाँ पे जो senior physical education teacher की वैकेंसी निकली है वो टोटल 461 वैकेंसीज निकली है नंबर्स में। साथ ही ये टेंटेटिव है, यानी कि इसकी जो वैकेंसीज है वो 461 से ज़्यादा भी हो सकती है और उसे घटाई भी जा सकती है। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इनके लिए जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो ऑनलाइन होने वाली है, तो आप घर बैठे इस एप्लीकेशन में अप्लाई कर सकते हो। और वैकेंसीज है वो टोटल 3 फील्ड्स में निकली है। यहाँ पे एक है जनरल फील्ड, एक है टीएसपी फील्ड और दूसरी है सहरिया। तो मैं आपको बता दूं, जनरल फील्ड में टोटल 100 वैकेंसीज निकली है यूआर में, सहरिया में टोटल 2 वैकेंसीज निकली है और टीएसपी में टोटल 52 वैकेंसीज की यहाँ पे घोषणा की गई है। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपके लिए मेंशन की गई है। इस पूरे बॉक्स को आप डायरेक्टली यहाँ पे रेफर कर सकते हो अगर आपको इस एप्लीकेशन में अप्लाई करना है, अगर आप इस जॉब वैकेंसी में इंटरेस्ट रखते हो तो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपके लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो ये है कि आप ग्रेजुएट या उसके इक्विवेलेंट के एग्जामिनेशन आपने क्लियर की हो किसी भी रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज या फिर इंस्टीट्यूट जो कि यूजीसी के द्वारा सर्टिफाइड हो, और साथ ही आपके पास बैचलर्स ऑफ फिजिकल एजुकेशन यानी कि बीपीएड होनी चाहिए आपके पास किसी भी national council of teacher education या फिर नेशनल काउंसिल ऑफ गवर्नमेंट के द्वारा। आपके पास वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए Hindi written in Devanagari script and knowledge होनी चाहिए राजस्थानी कल्चर की। यूजुअली एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस में ये चीज़ें तभी मेंशन होती है जब ये हाईली इंपॉर्टेंट होती है, तो आप इन्हें ज़रूर से ज़रूर देखें। और आपको मैं बता दूं यहाँ पे जो पे मैट्रिक्स है वो 1111 की है, तो आप यहाँ से डायरेक्टली रेफ़र कर सकते हो पे मैट्रिक्स के लिए। आपको मैं बता दूं, आप हमारे इस वीडियो को पॉज करके यहाँ पे सारी डिटेल्स यहाँ से पढ़ सकते हो। जो एज लिमिट है वो है 18 से 40 साल तक की, यानी कि 18 टू 40 इयर्स तक का। गाइस, आप जब यहाँ नीचे आओगे आप देख सकते हो यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन की स्टार्टिंग डेट है वो है फिफ्टींथ जुलाई से, और जो इनके लिए लास्ट डेट है वो है थर्टींथ अगस्त। तो यानी कि 15 जुलाई से 13 अगस्त तक आप इस एप्लीकेशन में रजिस्टर कर सकते हो। इनके लिए जो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी है वो है 500 रुपीज़। साथ ही यहाँ पे आपको कुछ रिलैक्सेशन भी दी गई है कैटेगरी वाइज, तो आप रिलैक्सेशन के लिए हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exampathfinder dot com पर आकर इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में अपने सारे पॉइंट्स यहाँ से पढ़कर क्लियर कर सकते हो। आपको मैं बता दूं, सिलेक्शन प्रोसेस के लिए यहाँ पे मेंशन है कि आपका पेपर होने वाला है, यानी कि रिटन पेपर होगा जो कि टोटल 460 मार्क्स का होने वाला है। पेपर 1 आपका 200 मार्क्स का होगा, 2 घंटे का पेपर होगा, उसमें टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। और जो पेपर 2 होगा वो होगा 260 मार्क्स का, जो कि आपका 2 आवर्स का होने वाला है। इसमें टोटल 130 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आने वाले हैं।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने आपको पूरी ऑफिशियल नोटिफिकेशन एक्सप्लेन कर दिया है। आप मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन के लिए डायरेक्टली ऑफिशियल नोटिफिकेशन को रेफर कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो आपके लिए डिफरेंट मार्क्स डिवीजन यहाँ पे क्लियरली मेंशन की गई है, तो आप इन्हें ज़रूर से ज़रूर पढ़ें। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेरीज है या कुछ भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आप अपने बाकी फेलो कैंडिडेट्स के साथ शेयर करना चाहते हो, तो आप डायरेक्टली हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exampathfinder dot com पर आकर जब आप इस डिस्कस बटन पर टैप करते हो तो आप हमारी community forum पे आते हो। इस community forum पे आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे एक राइट और रिप्लाई का सेक्शन है। इस राइट और रिप्लाई के सेक्शन में जब आप अपने डाउट्स, क्वेरीज या कुछ भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मेंशन करोगे तो आपके बाकी फेलो कैंडिडेट्स इनमें रिप्लाई कर सकते हैं, वो भी अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ रख सकते हैं और वो भी अपने क्वेश्चंस यहाँ पे पूछ सकते हैं। आपके हेल्प के लिए मैं हमारे इस community forum की जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। एंड गाइज आई होप आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको हमारा ये इवेंट अपने किसी फैमिली मेम्बर्स या फिर किसी भी फ्रेंड के साथ शेयर करना है तो आप डायरेक्टली प्लेटफॉर्म पर आकर इस शेयर बटन को प्रेस करके शेयर कर सकते हो। और अगर आपको इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन से सारे अपडेट्स चाहिए तो आप यहाँ पे इसे सब्सक्राइब भी कर सकते हो। आई होप आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी और अगर आप ऐसे इवेंट्स के साथ बने रहना चाहते हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। And thank you so much guys, all the very best.